Hello Everyone, Welcome to Homework Corner. I hope you all are safe and healthy. आज का जो मारा टोपिक है वो है एड्जेक्टिव. एड्जेक्टिव को हम डिस्क्राइबिंग वर्ड्स भी बॉलते हैं. ये जो वीडियो है special छोटे बच्चों के लिए है जिनका एड्जेक्टिव फर्स्ट और सेकंड थर्ड क्लास में आ जाते हैं. तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं. अगर आप मेरे चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हैं तो चैनल को प्रीज सब्सक्राइब करें. जो हमारे डिस्क्राइबिंग वर्ड होते हैं, जो नाउन होते हैं, उनके बारे में extra information देते हैं. उनकी जो साइज है कि फोलर है या बड़ा है, उसका color कैसा है उसकी shape कैसी है उसकी quality अच्छी है बुरी है quantity की वो कितनी मात्रा में है जो हमारे adjective होते हैं वो हमें बताते हैं हमारे describing words आईए कुछ examples देखते हैं for example beautiful house अब जो house है वो हमारा noun है लेकिन इस noun के बारे में extra information क्या है कि वो जो घर है वो बहुती सुन्दर है a small hut जो hut है वो कैसी है small तो यहाँ पी जो small है वो हमारा adjective है describing words है beautiful भी हमारा describing words है a big ball जो big है वो हमारा describing word है वो बोल के बारे में extra information दे रहा है कि जो बोल है वो कैसी है big है a tall boy लंबा बच्चा लड़का तो boy के जो toll है यह हमारे क्या है describing words है red apple जो apple हो कैसा है red है cold tea चाय कैसी है ठंडी है so beautiful, small, big, tall, red, cold these are the example of adjective or describing words आईए आगे बढ़ते हैं हमारा जो question number first है वो है write colors to describe the things यहाँ पर मैंने कुछ things लिखे हुई है हमें उनका color लिखना है और उनको describe करना है उनको बताना है पहला है हमारा the apple is so जो apple है हमारा वो कौन से color का होता है red green भी होता है लेकिन आप यहाँ पर green और red दोनों में से एक लिख सकते है next question है हमारा the banana is हमारी जो banana हो कैसी होते color में yellow the grapes is grapes कैसे होते है हमारे green और आप black भी लिख सकते हो क्योंकि हमारे जो grapes है वो black भी होते है the orange is orange यह जो orange है यह हमारा color है आए next question की तरफ बढ़ते है count and fill the missing number words हमें यहाँ पर जो pictures given है इनको count करना है और यहाँ पर लिखना है जो हमारे describing words होते है वो हमें बताते है quantity की कोई चीज जो है हमारा जो noun है या thing है या person वो quantity में कितने है यहाँ पर जो इनकी quantity है वो है three यहाँ पर कितने balloons है थ्री balloons है candle one two three four कितनी candles है हमारी four candles है flag one two three four five six कितने flags है हमारे six flags है bowls one two three four five six seven so seven हमारी three four six seven यह हमारे क्या है describing words है यह quantity बता रहे है balloons की candles की flag की and bowls की आईए तीसरे question की तरफ बढ़ते हैं match the following नीचे मैंने हाँ पर इस तरफ लिखा हूँ है मैंने describing words और मेरे right hand side है naming words हमें जो suitable लगे उस describing word को naming word के साथ match करना है पहले हमारा toll है तो यहाँ पर suitable होगा boy toll boy wild animal tasty food hot tea and new cloth is आईए अब next question की तरफ बढ़ते हैं question number four है हमारा underline the describing words in the given sentences यहाँ पर मैंने कुछ sentences लिखे हुए हैं जहाँ पर हमें describing word को underline करना है वरून has a white dog अब मैंने आपको बताया था describing word कौन से होते हैं हमें noun के बारे में उनके color उनके size shape quantity quality के बारे में बताते हैं जो हमारा खान है वो कैसा है tasty है she wore a beautiful dress उसमें कैसी dress पहनी हुई है beautiful so white good for tasty and beautiful यह है हमारे describing words so आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो like करिए share करिए और हमारी चैनल को जरूर जरूर सब्सक्राइब करें thanks for watching